Hello traders and welcome to the studio members. Twenty six of May है आज। परसिस्टेंट को हमने ट्रेड किया था आज से, जो सेकंड लास्ट ट्रेड था वो भी हमने परसिस्टेंट का किया था, सेम सेल साइड का ट्रेड था, तो उसमें भी दस या ग्यारह के आसपास का प्रॉफिट कुछ हुआ था अगर हमें सही याद है, उसका स्क्रीनशॉट में यहाँ पर शो कर देंगे। एंड उस दिन भी हमने शॉर्ट सेलिंग की थी और आज के दिन भी हमने शॉर्ट सेलिंग की है। क्यों? क्योंकि परसिस्टेंट अपने लाइफ टाइम हाई को टच कर रहा है। तो उसके अंदर हमने दोनों ही शॉर्ट पोजीशन लेने के पीछे का रीज़न क्या था, जैसे कि ये देखिए, ये उस दिन का ट्रेड है ट्वेंटी फोर्थ के पहले और आज, तो दोनों में सेल साइड पोजीशंस थी। ये लाइफ टाइम हाई मतलब कि एक अपने स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस को ब्रेक करा। हो सकता है परसिस्टेंट अपने लाइफ टाइम हाई को ब्रेक करके अच्छा मूवमेंट अप साइड की तरफ दिखा दे, क्योंकि ये एक स्ट्रॉन्ग रेज स्विंग है। स्विंग इन द सेंस कि लास्ट टाइम भी प्राइस यहीं से गिरा था और आज, आज के सेशंस में भी जो करंटली सेशन चल रहा है इसमें प्राइस कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस ले रहा है, तो हमें मौका मिलेगा तो इसमें हम ट्रेड्स करेंगे। अभी लोअर टाइम फ्रेम पर चलेंगे एंड एग्जैक्ट जो हाइज अभी हमने मार्क किए हैं, टारगेट हालांकि पूरा नहीं मिला, पूरे दिन मार्केट साइडवे रही, बिल्कुल लास्ट की जो दो कैंडल्स बनती उन्होंने जल्दी जल्दी से बड़ी कैंडल्स फॉर्म करके वहाँ पर हमें टारगेट्स दिए। थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आएंगे तो देखिए यहाँ पर लोअर टाइम फ्रेम पर हमने जो अपनी एंट्रीज ली हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए एक स्विंग बन रहा था, है ना, वो सपोर्ट लिए जा रहे थे, सपोर्ट के जैसे मार्केट ने ब्रेक किया तो वहीं पर एक एग्रेसिव एंट्री हमने करीब तीन, तीन हज़ार के आसपास का रिस्क लेकर के ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। लगभग डेढ़ सौ क्वान्टिटीज़ थी, तो डेढ़ सौ क्वान्टिटी के साथ चलिए ऑर्डर बुक ओपन कर लेते हैं। सो उसमें लॉगिन तो प्री लॉगिन है। यहाँ पर हम लोग पहले पोजीशन या पोजीशन बुक ओपन करेंगे। पोजीशन बुक में ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है सिक्स सिक्स ज़ीरो सिक्स ज़ीरो के आसपास का प्रॉफिट है, विच इज़ नॉट इनफ. मतलब रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो के अकॉर्डिंग देखें तो वन टू टू ही मिला, क्योंकि ऑर्डर बुक में आप देखोगे तो कुल क्वान्टिटीज़ जो हमारे पास थी वन फिफ्टी क्वान्टिटीज़ थी। हालांकि ट्रेड में पूरा टारगेट हमको मिला, लेकिन उसका कुछ मतलब नहीं, क्योंकि उससे पहले ही हम बाहर निकल चुके थे, टाइम हो चुका था, काफ़ी सारा टाइम हो चुका था। सो फाइव वन थ्री सिक्स के अराउंड हमने इसके अंदर अपनी एंट्री ली थी, फाइव वन फाइव फाइव पर अपना स्टॉप लॉस लगा उसको, ओके। एंड जो हमने एग्जिट इसके अंदर से की है फाइव ज़ीरो नाइन फाइव पर एग्जिट की थी। ओवरऑल अपना ये ट्रेड था। एंड मॉर्निंग में करीब वही नौ दस बजे के आसपास, नाइन फिफ्टी सेवन, दस बजे के आसपास ये ट्रेड अपना एग्जीक्यूट हुआ था। तो ये क्योंकि पूरा पूरे दिन हमने ट्रेड्स को होल्ड किया, लेकिन <laughs> नहीं मिला, वो साइड में हो गया लास्ट में आते थे, कई ट्रेड्स में ऐसा हो जाता है, है ना। सो अभी देखेंगे और वॉल्यूम्स के तीन केस हम आज के दिन आपसे डिस्कस करेंगे। तो उन तीन केसेस के थ्रू, क्योंकि आज के ट्रेड में हमने इन वॉल्यूम एनालिसिस की थोड़ी सी मदद ली थी, तो एक केस की हमने मदद ली थी, बट इसी तरह के हम तीन केस यहाँ पर देखेंगे। वॉल्यूम्स के कुछ केसेस होते हैं, कैसे उसकी एनालिसिस और रीडिंग वगैरह कैसे करेंगे और प्राइस के साथ कैसे उसको कंबाइन करेंगे, तो उसको देखने की कोशिश कीजिएगा। और काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो वगैरह बनाने में। सो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, बिकॉज आपका एक लाइक काफ़ी कॉन्फिडेंस इंक्रीज़ करता है, उससे काफ़ी अप्रिसिएशन मिलता है। Okay, so thanks and start करते हैं आज का वीडियो। डेली टाइम फ्रेम पर हम लोग आ जाएंगे परसिस्टेंट के अंदर एंड सारी मार्किंग्स या सारी कुछ। अब देखिए ये अपना एक रेजिस्टेंस पॉइंट बना, ये बिल्कुल हाईएस्ट पॉइंट था, इसके ऊपर मार्केट गई नहीं है।
आज के सेशन में क्या हुआ था, जब ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया है तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आप देखोगे कि एग्जैक्ट उसी जगह पर मार्केट गई है अप साइड की तरफ वॉल्यूम्स के साथ, है ना। वॉल्यूम्स आप ये तो फाइव मिनट का टाइम फ्रेम है, तो यहाँ पर देखिए कितनी ज़्यादा वॉल्यूम आ गई और प्राइस ने एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस को टच कर दिया। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि जैसे प्राइस ने ये एक रेजिस्टेंस फॉर्म किया, अब इसको अपसाइड की तरफ जाना है तो इसको ये ब्रेक कर देना चाहिए। प्राइस में हम ये मान लेते हैं कि हाँ ये अपसाइड की तरफ जा सकता है, बट हुआ क्या है, जो अभी हमने टाइम फ्रेम किया था कि और थोड़ा सा लोअर टाइम फ्रेम पर आ गए, ओपन होते ही मार्केट को एक जंप मिला एंड यहाँ से मार्केट फिर सीधे नीचे की तरफ एक रिजेक्शन कैंडल बनी, मतलब कि इसको सपोर्ट मिला ना, और यहाँ पर देखिए ग्रीन कैंडल बन गई, इसने सपोर्ट के कंफर्म कर दिया, सपोर्ट के कंफर्मेशन मिल गए। अब वापस से प्राइस ने जैसे ही नीचे की तरफ क्लोजिंग दी, जैसे नीचे की तरफ क्लोजिंग की, यहाँ पर हमने अपने ट्रेड एग्जीक्यूट किए। किस तरह से, जैसे 942 की अब कैंडल का लो मार्क कर लें, क्योंकि मेरे लिए इंपॉर्टेंट यही थी 942 की कैंडल, और हमें इस कैंडल के नीचे अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करने थे। तो जैसे ही प्राइस नीचे की तरफ निकले, हमने एक दो रुपये का फ़र्क देखते हुए यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिए। अभी जो पॉइंट अभी हमने मार्क किया है, अभी जो कैंडल हमने मार्क की, आप देखोगे कि ये रेड वाली और इसके नीचे मूवमेंट हमें लोअर टाइम फ्रेम पर दिखाई पड़ी, हमने ट्रेड्स एग्जीक्यूट किए। तो ये तो था एंट्री का पॉइंट, एंड हाई पर बिल्कुल स्विंग्स पर अपने स्टॉप लॉसेस हमने लगा दिए। अब देखिए मेन बात आती है हायर टाइम फ्रेम की। हायर टाइम फ्रेम पर हम लोग अपने एक लाइफ टाइम हाई के पास में हैं, तो ये कैसे देख रहे हैं कि ये एक रेजिस्टेंस की तरह रिएक्ट कर रहा है, इसको समझिए। हाइज हमने मार्क कर लिया। अब हाई पर हम लोग देख रहे हैं कि ये एक ग्रीन कैंडल थी जिसने कि हाई लगाया था, इसके बाद में मार्केट ने क्लोजिंग नहीं की, एक जंप किया और वापस से सीधे नीचे गिर गई। अब दो ट्रेड एग्जीक्यूट हुए, जैसे कि लास्ट ट्रेड में आप देखोगे कि यहाँ पर ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई को जो किया था वो भी इसी जगह से सेल साइड की तरफ। अब ये क्यों हो रहा है, क्योंकि ये दो पॉइंट्स, दो जो पॉइंट ऑफ एक्शन है ये तो हमको मिल गए। इस जगह पर वॉल्यूम्स के क्या एक्शंस बन रहे हैं ये समझ पा रहे हैं ना। वॉल्यूम्स गिर रही है, प्राइस तो अपसाइड की तरफ जा रहा है बट वॉल्यूम्स इसकी गिर रही है, ये डाइवर्जन है एक तरह का। और यहाँ पर आकर के देखिए रिजल्ट देखने को मिल गया कि प्राइस ने जैसे ही प्रीवियस डे का हाई तोड़ा ये सीधे नीचे की तरफ आ गया। ये हुआ था। अब जिस दिन मतलब कि कल के सेशन में हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया तब क्या हुआ है, सॉरी वॉल्यूम्स में डाइवर्जन हुए। तो हम क्या, अभी हमने क्या बोला कि हाइस के पास से रिजेक्ट जब हो रही है मार्केट तो ये सिम्टम्स होते हैं कि क्या कर सकती, पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं। मे भी हो सकता है कि हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते तो मेरा स्टॉप लॉस चला जाता, ऐसा भी हो सकता था। लेकिन ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले जो प्राइजेस के और जो वॉल्यूम्स के मूवमेंट हो रहे थे वो अगले दिन जब हमने उसको कनेक्ट किया तो हमें समझ में आया कि प्राइस में क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटीज़ क्या है। अभी जैसे हमने बताया कि दिन का लोअर टाइम फ्रेम पर जो स्विंग लगा तो मार्केट उसके ऊपर चली जाती, वो निकल जाती। ये स्विंग लगा ना, फिर नीचे आ गए, ये इस तरह का मूवमेंट बना और प्राइस ने स्विंग ब्रेक कर दिया। तो इसने फर्स्ट स्विंग तो यहाँ पर लगा दिया, ये लगा या तो ये ब्रेक हो जाता अप साइड की तरफ, तो रेजिस्टेंस ब्रेक होते तो यहाँ पर हम लोग अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते, बट यहाँ से प्राइस ने क्या किया, अपना सपोर्ट ब्रेक कर दिया नीचे की तरफ। ये हम प्राइजेस के समझ में आए, प्राइस एक्शन समझ में आए, एंड वॉल्यूम्स का हम देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स भी कम हो रही हैं और प्राइस जैसे ही अपने हाइस पर गया, यहाँ पर हमने अपनी एंट्रीज के कन्फर्मेशंस ली। इस जगह पर आप देखो कि वॉल प्राइस को हम बहुत ज़्यादा कुछ उस तरह से रीड नहीं करें जैसे नॉर्मली करते हैं कि एक प्राइस का हाई बन गया और दूसरा उसका लो बन गया। पिछला जो रेजिस्टेंस हमें समझ में आ रहा है कि एक रेजिस्टेंस हमने मार्क कर लिया, ये मार्केबल रेजिस्टेंस पॉइंट है मेरे लिए, है ना, ये पॉइंट ऑफ एक्शन है हमारा। अब यहाँ पर मार्क करने के बाद में हम देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स भी कम हो रही है, प्राइस हमारा फिर भी अपसाइड की तरफ जा रहा है, तो क्या हो सकता है? अब अगर अपसाइड की तरफ जाना है तो उसको रेजिस्टेंस ब्रेक करना पड़ेगा, बट हम इसी जगह पर देख रहे हैं कि प्राइस अपने सपोर्ट्स को ब्रेक कर रहा है। तो जैसे ही हमें लगा कि प्राइस अब नीचे की दिशा में आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर देखिए क्या बना ना, स्विंग बना, नीचे की तरफ टूटा वॉल्यूम के साथ, है ना। यहाँ देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखेंगे आपको। जैसे ही वॉल्यूम्स के साथ टूटा, इस जगह पर हम ट्रेड एग्जीक्यूट हो गया। सिंपल ट्रेड था, कुछ हार्ड एनालिसिस नहीं थी एंड अपनी पॉकेट कैपेसिटी के बाहर हमने ट्रेड एग्जीक्यूट भी नहीं किया। तो सिंपली हम पूरे दिन इसको होल्ड करते रहे, पूरे दिन हमने देखा। तो ये तो बात हो गई आज की ट्रेड एग्जीक्यूशन की। अब बढ़ते हैं वॉल्यूम्स की तरफ। वॉल्यूम्स के कुछ केस होते हैं, केस इन द सेंस कि आप इसको सिम्टम भी बोल सकते हो कि कब हम वॉल्यूम्स के थ्रू ये देख सकते हैं कि प्राइस हमारा साइडवे है या प्राइस में ट्रेंडिंग मूवमेंट्स चल रही हैं। अब परसिस्टेंट को ही लेकर के चलेंगे क्योंकि ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल बना हमारे लिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। इसका एक लाइफ टाइम हाई था, ये प्राइस ने एक हाई लगाया यहाँ पर, और इस जगह पर आप देखोगे कि वॉल्यूम्स के मूवमेंट्स कैसे बने हैं। जनरली आप देखो इस चीज़ को कि वॉल्यूम्स किस तरह की फॉर्म हो रही हैं, ये देखिए, है ना। इसके बाद में मार्केट फिर साइडवे टाइप की वॉल्यूम्स हैं एंड अगेन इस दिन भी वॉल्यूम्स के अच्छे मूवमेंट्स देखिए। जब आपको वॉल्यूम्स के मूवमेंट अपने लेवल पर समझ में आते हैं ना कि वॉल्यूम्स ज़्यादा आ रही हैं। अब बात कर लेते हैं वॉल्यूम्स की। वॉल्यूम्स के तीन सिम्टम्स होते हैं, एक वीक, दूसरा स्टैंडर्ड और तीसरा स्ट्रॉन्ग। वीक और स्टैंडर्ड को कैसे पहचानते हैं और स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स को कैसे पहचानते हैं, क्योंकि इन तीनों का ही यूज़ होता है। ऐसा नहीं है कि जब वीक वॉल्यूम्स हैं तो उसका यूज़ हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूशन में नहीं कर सकते, या फिर जो स्टैंडर्ड एक जो नॉर्मल वॉल्यूम्स हैं, एवरेज वॉल्यूम्स हैं, उसका यूज़ हम नहीं कर सकते, या फिर ट्रेंडिंग वॉल्यूम्स हैं, जब वॉल्यूम्स ज़्यादा आ गई हैं तो उसका यूज़, तीनों का ही यूज़ होगा और तीनों का अलग अलग तरह से यूज़ होता है। ये होंगी वीक वॉल्यूम्स। किसी किसी स्टॉक में आपने देखा होगा कि बहुत छोटी छोटी वॉल्यूम्स आती हैं और अचानक से स्पाइक आ जाएगी और फिर से वॉल्यूम्स बिल्कुल स्लो डाउन पड़ जाती हैं। ये वीक वॉल्यूम्स होती हैं एक्चुअली। इन वीक वॉल्यूम्स के दो मतलब होते हैं। सबसे पहला कि या तो प्राइस साइडवे है, बिल्कुल रुका हुआ है, उसके अंदर कोई मूवमेंट्स नहीं होंगी, ना ही प्राइस बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन नहीं करेगा, एक सपोर्ट ले रहा है, ब्रेकआउट होने के बाद में फिर वो फेल हो जाएगा, फिर ये अपसाइड की तरफ चला जाएगा।
अगेन आप देखोगे कि बहुत देर से प्राइस हमारा सपोर्ट ले रहा है, फिर से आपको लगेगा कि अच्छा प्रीवियस लो भी टूट गया, यहाँ से मार्केट नीचे चली जाएगी, फिर से ये साइड पे हो जाएगा, क्योंकि जो वॉल्यूम्स हैं ये वीक हैं, बहुत ज़्यादा मूवमेंट वॉल्यूम्स में नहीं होगा, वो साइड वे पड़ा रहेगा। ऐसे स्टॉक को अपने फेवर में, इस तरह के मूवमेंट्स को अपने फेवर में हम कैसे कर सकते हैं? तो ठीक है, मालूम पड़ गया ये वीक है, अब इसका करें क्या, फ़ायदा क्या है इसका, ये हमने जान लिया ये वीक वॉल्यूम्स होती है, बेनिफिट हमें इसका कैसे मिलेगा? देखिए दो तरह से बेनिफिट हमें मिल सकता है इसका। सबसे पहला, एक तो हमें अगर ये समझ में आ रहा है कि वॉल्यूम्स वीक हैं तो इस तरह से हम लोग ट्रेड्स एग्जीक्यूट नहीं करके फेक ब्रेकआउट से बच सकते हैं। सबसे पहला, अगर वॉल्यूम्स कम है आपके सेटअप के अकॉर्डिंग, आप इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग करते हो, आप गैन लेवल स्क्वायर से, आप फिबोनाची से, आप नेचुरल नंबर से, आप price action से, आप किसी भी तरह से आप ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हो, लेकिन सारा सेटअप सही होते हुए भी अगर आपको वॉल्यूम्स इस तरह के दिख रहे हैं तो आप ट्रेड से बच सकते हो। हालांकि माना सा जाता है हमारे रूल्स के अकॉर्डिंग कि अगर सेटअप सही बन रहा तो ट्रेड एग्जीक्यूट करो, भले ही स्टॉप लॉस चला जाए, ट्रेड्स एग्जीक्यूट करो। लेकिन ये कुछ सिम्टम्स हैं जो कि अभी तक हमने ऑब्जर्व किए हैं कि अगर वॉल्यूम्स नहीं हैं और हमारा प्राइस स्ट्रक्चर चाहे जितना भी स्ट्रांग बन रहा हो, चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं कि फिर प्राइस आपका साइडवे हो जाएगा। और साइडवे होने का मतलब क्या होगा, बहुत कम केसेस में फिर स्टॉप लॉस बचा पाते हैं हम लोग, फिर स्टॉप लॉस चला जाता है। वॉल्यूम्स जब कम हो रही हों तो उस केस में हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे, ये तो पहली चीज़ हो गई। दूसरा, हमने आपको बताया था वॉल्यूम्स कम होने के पीछे का रीज़न एक दूसरा भी होता है कि जैसे प्राइस आपका एक बड़ी मूव दिखा करके आया है और वहाँ पर वॉल्यूम्स ज़्यादा है, इसके बाद में आप देखोगे कि प्राइस आपका साइडवे हो जाएगा। बड़ी मूव आई है, अब मान लीजिए कि कल के सेशन में या उसके पहले के सेशन में किसी भी की, किसी भी एक स्टॉक आप उठा लो, बहुत ज़्यादा जो चल गया है, तो आप ये देखोगे कि अगले दिन वो स्टॉक साइडवे रहता है। आज अगर कोई स्टॉक पाँच सात परसेंट चल गया, एक एवरेज स्टॉक की मूवमेंट्स हम बता रहे हैं आपको, सभी में या हो सकता है सब ज़्यादातर में ये काम ना करे, जैसे कि रिलायंस है, अब रिलायंस अगर एक दिन बड़ा मूवमेंट दे देगा तो दूसरे दिन भी हम देखते हैं कि वो भागता है, दूसरे दिन भी वो भागेगा और तीसरे दिन भी भागेगा। लेकिन तीन दिन कंटिन्यूस बड़ी मूवमेंट्स दिखा देने के बाद में फोर्थ डे से फिर वो साइडवे होता है, और वो एक या दो दिन के लिए साइडवे नहीं होगा, वो हफ्तों तक साइडवे पड़ा रहेगा। इन जनरल आप बाकी के स्टॉक्स में देखोगे कि वो एक दिन अगर कोई बड़ी सी मूवमेंट दिखा देते हैं तो फिर नेक्स्ट डे वो साइडवे पड़े रहते हैं। और जब इस तरह से कोई स्टॉक साइडवे पड़ा रहेगा और उसके अंदर वीक वॉल्यूम्स, जाहिर सी बात है वीक वॉल्यूम्स शो होती हैं। अब अगर वीक वॉल्यूम्स आ गए हैं तो इसका मतलब ये होता है कि प्राइस में कहीं ना कहीं टर्न होने वाला है। अभी नहीं हुआ है, लेकिन प्राइजेस के ब्रेकआउट और वॉल्यूम्स में एक स्पाइक किया जाने के बाद में प्राइस का सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देना, ये सिम्टम होता है कि प्राइस में अब जो मूवमेंट या तो यहाँ से ये कंटिन्यू अप साइड की तरफ हो सकता है, वरना हो सकता है प्राइस अपना ट्रेंड चेंज कर दे, ट्रेंड रिवर्स हो जाए। समझ में आया ना?
कि हम जब देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स कम है तो जब तक प्राइस साइड में हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे, कब तक, जब तक उसके अंदर वॉल्यूम्स स्पाइक ना जाए या फिर प्राइस अपने हाइज और लोज को ब्रेक ना करने लग जाए, मतलब कि रेजिस्टेंस या सपोर्ट्स को ब्रेक ना करने लगे, तब तक हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। तो इस तरह से दो पॉइंट्स बनते हैं जिससे कि हम लोग वीक वॉल्यूम का यूज़ कर सकते हैं एज अ प्लस पॉइंट, हमारे फेवर में वो काम करेगी। आप इसका एग्जांपल दो, जैसे परसिस्टेंट है, अब हमें यहाँ पर प्राइस को नहीं देखना है, हम अगर वॉल्यूम्स को पढ़ रहे हैं ना तो ठीक है, हमें प्राइस हम, हम नहीं देखेंगे प्राइस को। अब इस जगह पर देखिए क्या हो रहा है, एक नॉर्मल वॉल्यूम देखिए कि इसके अंदर जो वॉल्यूम्स आ रहे हैं वो यहाँ पर आपको ज़्यादा दिखेंगे। इस, इस वाले बॉक्स में देखो ना, वॉल्यूम्स ज़्यादा हैं, बढ़ रही हैं कम हो रही हैं वो अलग बात है, ज़्यादा है। यहाँ से आप देखो वॉल्यूम्स ज़्यादा हैं, इस केस में देखो यहाँ पर वॉल्यूम ज़्यादा है और यहाँ पर आपको वॉल्यूम्स बिल्कुल ड्राई दिखेंगे, है ना। अब अगर वॉल्यूम्स ड्राई हैं तो प्राइजेस के मूवमेंट्स भी आपको ड्राई ही दिखते हैं। ज़्यादातर केसेस में आप देखोगे कि वॉल्यूम्स कम रहते, वॉल्यूम्स अगर कम है तो प्राइस भी साइड में हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बारह या वन थर्टी सिक्स के आसपास आप पच्चीस तारीख को देखो, है ना, यहाँ पर क्या हुआ होगा पच्चीस को बारह बजे के बाद देखिए यहाँ पर प्राइस ने हमें मूवमेंट, ये देखिए वॉल्यूम्स तो ठीक है, प्राइस को अप साइड की तरफ लेकर के गई, बाद में देखिए प्राइस यहाँ पर साइडवे मूवमेंट इसने दिखाया और इस जगह पर फिर प्राइस ने क्या किया, हो गया पूरा साइडवे। अब ये साइडवे मूवमेंट्स को हम लोग कैसे देख सकते हैं? अरे वॉल्यूम नहीं आ रही है, ट्रेड एग्जीक्यूट मत करो। आप देखोगे कि प्राइस आपका सपोर्ट ब्रेक कर रहा है, ठीक है, समझ में आ रहा है ये सपोर्ट ब्रेक हो रहा है, बट क्या हो रहा है, ब्रेकआउट के बाद में ऐसे जा रहा है। इसके बाद में क्या लगेगा आपको कि प्राइस रेजिस्टेंस ब्रेक कर रहा है, बाई कर लो, अच्छा ठीक है, यहाँ पर सपोर्ट ब्रेक हो रहे हैं ना, आप शॉर्ट कर दो, होगा ना। ऐसा भी तो हो सकता है कि यहाँ से आपने तो चलिए बाई कर लिया कि इसने ये रेजिस्टेंस ब्रेक कर दिया, आपने बाई कर लिया। कुछ लोग ऐसे भी होंगे कि जो रेजिस्टेंस का नहीं सपोर्ट के ब्रेक होने का वेट कर रहे होंगे, यहाँ पर अगर वो शॉर्ट करेंगे तो यहाँ पर इनका स्टॉप लॉस जाएगा। कुल मिलाकर के ये देखिए यहाँ पर रेजिस्टेंस फॉर्म हुआ, अब जैसे ही रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ आप सोचो कि हम यहाँ से अब बाई कर लेंगे, करो बाई। आप, हम समझ रहे हैं वॉल्यूम्स कम है, स्ट्रक्चर्स में बहुत अच्छे अच्छे दिखाई पड़ेंगे लेकिन वो फेल हो जाएंगे। आपने इसीलिए अक्सर अक्सर आप देखते हो कि कोई भी स्ट्रक्चर आप फाइंड करो, आप ट्रेंड लाइन लगा लो, आप डिसेंडिंग असेंडिंग जो भी है, सिमेट्रिकल है या फिर किसी भी तरह का ट्रायंगल आप इन्वर्टेड है, कुछ भी लगा लो, हेड एंड शोल्डर बनता है, कैप एंड हैंडल बनता है, बटरफ्लाई बनती है। ट्रेंड लाइन तो हम यहाँ तक <laughs> ट्रेंड लाइन में अक्सर ट्रेंड लाइन्स फेल होती हैं, अक्सर यही कुछ रीजंस होते हैं। अच्छा, सिर्फ ट्रेंड लाइन जो नेकेडली ट्रेंड लाइन को आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो तो उसमें कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि हायर टाइम फ्रेम पर नहीं देखा, आपकी ट्रेंड लाइन फेल हो गई, प्राइस नीचे गिर गया। या ट्रेंड लाइन के ब्रेक होने में क्या वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं। अब अगर ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट होने पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आप देख रहे हो तो हो सकता है वो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आपकी स्टॉपिंग वॉल्यूम हो। अगर वो स्टॉपिंग वॉल्यूम है तो प्राइस भी वहाँ पर रुक सकता है। ट्रेंड लाइन हमें बहुत <laughs> डेंजरस लगती है, खतर-, खतरनाक लगता है। जब भी हमें ट्रेंड लाइन को यूज़ करना होता है तो हम एडिशनल कन्फर्मेशन ले बिना लिए तो काम नहीं करते। सेम चीज़ आप यहाँ पर देखो कि वॉल्यूम्स साइड में है, बच गए ना हम लोग। अगर हमें ये मालूम हो, हालांकि लाइव मार्केट में जाओगे तो इतना ज़्यादा आप चाहो कि खुल करके या बहुत शांत दिमाग के साथ काम करो तो नहीं, पॉसिबल नहीं होता है, बहुत हद तक पॉसिबल नहीं, जब तक आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस अच्छे से ना हो। अब हम देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स आनी बंद हो चुकी हैं, हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे, हम नहीं करेंगे। हाँ, इससे पहले कर चुके हों कि यहाँ पर हमने देखा कि वॉल्यूम्स अच्छी आ रही थी, प्राइजेस के ब्रेकआउट भी हुए, सारे सिम्टम्स बन गए, हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं, तो हमने पहले ही अगर एग्जीक्यूट कर लिया और अगर अब हमें होल्ड करना है तो, तो करना ही है, फिर तो वो मजबूरी है। लेकिन आप कहिए कि ये सारी चीज़ें हो गई हैं और ये हो रही हैं और अब हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे तो ना, ऐसा हमसे तो नहीं होगा ना। और दूसरा हम देख रहे हैं कि प्राइस में जो वॉल्यूम्स हैं ये साइडवे हैं, तो साइडवे का मतलब ये हो सकता है कि अब इसके अंदर टर्न होने वाला है, कुछ ना कुछ होने वाला है। अगर शांत है ना तो एक मूवमेंट, कुछ ना कुछ मूवमेंट्स आने वाले हैं। हो सकता है परसिस्टेंट ने एग्जैक्ट स्विंग अपने हाइस को ब्रेक कर दिया, एक जंप दिखाया, गैप अप, सीधे प्राइस ऊपर की तरफ चला गया। बट, बट इसके अपोजिट क्या हो सकता था कि प्राइस हमारा दो दिन तीन दिन साइड में पड़ा रहा है, इसके बाद में एक जंप दिखा था, जैसे ही प्राइस रेजिस्टेंस पर पहुंचता वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते और यहीं से हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते थे। समझ में आई ये चीज़? साइडवे है, एक मूवमेंट होने वाली है, उसके लिए तैयार रहो, रेडी रहो, अपने लेवल्स को मार्क करके रखो, सेम डे ट्रेड एग्जीक्यूट मत करो। वीक वॉल्यूम्स के सिम्टम्स और कैसे हम लोग उसका यूज़ करेंगे, तो ये तो हो गई वीक वॉल्यूम्स के सिम्टम्स और कैसे हम लोग उसका यूज़ करेंगे। अब देखेंगे एवरेज वॉल्यूम को। एवरेज वॉल्यूम का मतलब क्या है, क्योंकि एवरेज में और स्ट्रॉन्ग में इन दोनों में फ़र्क करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इस चीज़ को हम लोग समझ सकते हैं, जितना ज़्यादा से ज़्यादा काम करेंगे उतना समझ में आएगा। एवरेज वॉल्यूम में वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आप नहीं देखोगे, ब्रेकआउट इन द सेंस कि बहुत बड़ी स्पाइक्स नहीं आएंगी। जैसे कि वीक ट्रेंड में ये होता है, वीक वॉल्यूम्स में कि वॉल्यूम्स ऐसी ऐसी छोटी छोटी वॉल्यूम्स आएंगी और अचानक से स्पाइक आ जाएगी और फिर से वॉल्यूम्स डाउन, इस तरह की वॉल्यूम्स दिखेंगी। तो ये तो एक वीक हो गई कि वॉल्यूम्स बहुत स्लो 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 बिल्कुल छोटी छोटी वॉल्यूम्स आएंगी। अब जब हम लोग आ जाते हैं थोड़ा सा स्टैंडर्ड में, स्टैंडर्ड में क्या होता है कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, वापस से वॉल्यूम नॉर्मल होंगे, उसके बराबर ही फिर से वॉल्यूम्स नॉर्मल, फिर से ब्रेकआउट आपको देखेंगे, बट वीक से ज़्यादा वॉल्यूम्स आपको स्टैंडर्ड में दिखाई पड़ते हैं, फिर से नॉर्मल नॉर्मल वॉल्यूम्स आने लगेंगे। तो इस तरह का मूवमेंट आपको दिखता है स्टैंडर्ड में। स्टैंडर्ड में प्राइस साइडवे नहीं रहेगा। कैसे हम लोग इसे पहचान सकते हैं कि जैसे ही प्राइस आपका किसी रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट पर पहुंचा, हम लोग इसके अंदर देखते हैं कि प्राइजेस की जो मूवमेंट है ना, ये एक बॉक्स के अंदर कुछ यूं ऐसे हुआ करती हैं। जब भी कोई प्राइस की मूवमेंट आप इस तरह की देखो और उसके अंदर आपको स्टैंडर्ड वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट्स दिख रहे हैं, मतलब स्टैंडर्ड वॉल्यूम स्ट्रक्चर्स अगर आपको फॉर्म होते हुए दिख रहे हैं, इसका हम लोग एक तरह से बेनिफिट उठा सकते हैं कि किसी भी तरह के ट्रेड को हम लोग कंटिन्यू कर सकते हैं जब तक वॉल्यूम्स वीक ना हो। अब हालांकि ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद चाहे वीक हो चाहे स्टैंडर्ड हो चाहे जिस तरह की वॉल्यूम्स हो, उसको कंटिन्यू तो करना ही है। लेकिन बात आती है फिर एक कॉन्फिडेंस की, हमें होल्ड तो करना ही है, या तो स्टॉप लॉस या टारगेट जाए। वीक में क्या होगा कि फेल ब्रेकआउट आपको दिखेंगे, प्राइस ने एक सपोर्ट बनाया, ब्रेक हो गया, वापस से प्राइस रेंज के अंदर, फिर से ब्रेक हो गया, फिर से प्राइस आपकी रेंज के अंदर। तो एक ही लेवल को कई बार तोड़ेगा। बट जो स्टैंडर्ड फॉर्मेशंस होती है उसमें आपको प्राइस दिखेगा, वो ट्रेंड होता हुआ दिखेगा, वो इतनी जल्दी आपका सपोर्ट नहीं तोड़ेगा। अगर एक तरह पे उसने सपोर्ट्स फॉर्म कर दिया, जैसे कि एक सपोर्ट लाइन बन गई, प्राइस धीरे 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 करके आपको कहीं ना कहीं टारगेट दिखा देता है। मूवमेंट्स होंगी लेकिन उतनी तेज नहीं होंगी। ये समझ में आ रहा है ना? ये अभी इसको चार्ट के ऊपर दिखाएंगे तो और अच्छी तरह से क्लियर होगा। साइडवे में तो बिल्कुल साइडवे रहेगा, स्टैंडर्ड में प्राइस धीरे धीरे करके मूवमेंट्स दिखाता है। कई बार आपने देखा होगा कि स्टॉक वन परसेंट चलने के लिए भी छोटी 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 कैंडल्स फॉर्म करता है। एक्चुअली वो स्टैंडर्ड फॉर्मेशंस होती हैं, कुछ ठीक ठाक एक ओके टाइप की वॉल्यूम्स आपको दिखाई पड़ेंगे। बट जब यही हम लोग आ जाते हैं स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स में, इसको देख लिया ना। अब स्ट्रॉन्ग में क्या होगा कि ना तो प्राइस हमारा साइडवे रहेगा, जो वॉल्यूम्स रहेंगी, ना तो वो वीक रहेंगी और ना ही स्टैंडर्ड होती है। प्राइस जब हम स्ट्रॉन्ग देखते हैं, स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स का एक पहचान होती है देखने की कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इस तरह की वॉल्यूम्स आपको दिखती हैं। हाइज ब्रेक करेंगी, जो बार्स होती हैं वो अपने हाइज को ब्रेक करती चलती हैं लगातार, और इस तरह का मूवमेंट आपको बहुत कम दिखता है, क्योंकि जितनी वॉल्यूम्स इस, इस तरह की जितनी भी ज़्यादा वॉल्यूम्स आती है वो कॉन्टिन्यूसली आ ही नहीं सकती, चाहे जितना अच्छा स्टॉक हो, इतनी अच्छी वॉल्यूम्स कॉन्टिन्यूसली नहीं आती, क्योंकि वॉल्यूम्स फिर एक ट्रेंड में चलता है, वो ट्रेंडिंग होता है। प्राइस एक ट्रेंड में जाने के बाद में फिर साइड भी होगा। इस तरह की वॉल्यूम्स आपको अक्सर स्टॉक्स में देखने को मिलेंगी। जैसे कि देखिए ये परसिस्टेंट है, कोई भी आप अब ये परसिस्टेंट चलिए ले लेते हैं, वॉल्यूम्स लीजिए। परसिस्टेंट में यहाँ पर देखिए, एक तो यहाँ पर हमने आपको वॉल्यूम्स के एग्जाम्पल देते कि साइड में है। अब अगर स्टैंडर्ड हम बोले आपको तो ये एक तरह का ये वाली वॉल्यूम्स, ये मेरे लिए एक स्टैंडर्ड वॉल्यूम है, क्योंकि ड्राई नहीं है वॉल्यूम, ब्रेकआउट्स हो रहे हैं बट वो एक ओके टाइप की वॉल्यूम्स, तो प्राइस आपको इसमें ट्रेंडिंग होता हुआ दिखाई पड़ेगा, लेकिन वो बहुत स्लो मूवमेंट होगा, बहुत स्लो मूवमेंट, फायदा होता है इससे। बट अब अगर हम इसे कंपेयर करेंगे स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर्स के साथ में, तो यहाँ पर आप देखोगे कि वॉल्यूम्स लगातार आ रहे हैं, लगातार आ रही हैं और बढ़ती ही चली जा रही हैं। ऐसा होता है, एक again breakout, again breakout, again breakout, फिर से ब्रेकआउट, ब्रेकआउट। ये स्ट्रक्चर इस तरह का होगा कि वॉल्यूम्स बढ़ती चली जाएंगी, बढ़ती ही चली जाएंगी, और एक लेवल पर आने के बाद में फिर से प्राइस आपका देखिए यहाँ तक स्टैंडर्ड और यहाँ से फिर ये वीक हो गया, बिल्कुल वीक हो गया। यहाँ पर मार्केट आपको साइडवे, और सबसे मेन जो होता है कि ये वाला पॉइंट, इस केस में प्राइस के मूवमेंट्स इतने बड़े होते हैं कि फिर हम लोग इसे पकड़ नहीं सकते। बहुत कम केस ऐसा देखने को मिलेगा कि इस तरह का मूवमेंट फिर आप पकड़ लो, चाहे तो बीच में कोई मदर कैंडल फॉर्म हो जाए और चाहे तो कोई स्ट्रक्चर हमें ऐसा दिख जाए जिसके थ्रू हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, लाइक मॉर्निंग की कैंडल हो गई, नाइन फिफ्टीन की कैंडल हो गई, है ना, इस तरह के स्ट्रक्चर्स। यहाँ पर हमारा एक प्री डिफाइंड एरिया, एक प्री डिफाइंड लेवल होना भी ज़रूरी होता है। ये कॉम्प्लिकेट हो रहा होगा और होना भी चाहिए, ये कॉम्प्लिकेट ही होना चाहिए, जितना हो सकता है हम इसको ईजी बना करके समझाने की कोशिश कर रहे हैं। आप दूसरा स्टॉक देखो, एक स्टैंडर्ड सॉरी एक स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स को हम लोग कैसे देखते हैं, आप यहाँ पर देखिए अपोलो हॉस्पिटल है, अपोलो हॉस्पिटल में सिर्फ आप वॉल्यूम देखो, सिर्फ वॉल्यूम्स। हम लोग अगर इतने बीच की वॉल्यूम्स को देखें, पॉइंट ऑफ व्यू बनाओ इस चीज़ का, जो भी हमने बात बोली है ना कि कॉम्प्लिकेट हो रहा होगा, ये होता है कॉम्प्लिकेट, इसको समझो क्या कैसे हम लोग देख रहे हैं। यहाँ पर देखिए आपको वॉल्यूम्स कैसी दिख रही हैं, मार्केट चल चुकी है ना, समझो इसे।
कहा जाता है ना कि चल जाने के बाद बड़ा आसान हो जाता है, बड़ा ईजी हो जाता है समझना। तो ये ईजी काम करो, ये ईजी काम ही लाइव मार्केट में आपका जो टफ काम होगा ना उसको ईजी बना देता है। लेकिन इसके ऊपर प्रैक्टिस होनी चाहिए कायदे की। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स बिल्कुल वीक आपको लग रहे हैं, यहाँ तक वीक, और ये एक स्टैंडर्ड वॉल्यूम है, ये स्टैंडर्ड है। और जब देखिए इन दोनों में ही आप प्राइजेस के मूवमेंट्स देखो, यहाँ पर आपको प्राइस के मूवमेंट्स कुछ बहुत बड़े दिखाई नहीं पड़ेंगे, लेकिन मूवमेंट्स दिखाई पड़ेंगे। जैसे देखिए प्राइस सीधे अपसाइड की तरफ, कोई बड़ी मूवमेंट नहीं, लेकिन प्राइस का मूवमेंट आपको दिखेगा। ऐसा नहीं कि बड़ी बड़ी स्पाइक आ गई, छोटी छोटी वॉल्यूम्स में, छोटे छोटे प्राइस के मूवमेंट्स में प्राइस अपने एक लेवल को टच करेगा। और जो दूसरा होगा बिल्कुल वीक, वीक में प्राइस आपको कहीं हिलता हिलता डुलता नजर नहीं आएगा, वो साइड में रहेगा। यहाँ पर देखिए पूरा साइड वे, साइड वे के बाद में ब्रेकआउट एंड ब्रेकआउट के बाद में फिर से देखिए वो बन गया, वो बिल्कुल लूज हो गई वॉल्यूम्स। अब इसी जगह पर आप देखो एक स्ट्रॉन्ग्स को, स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स, स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम क्या करती हैं, हटा दीजिए प्राइस को, सिर्फ आप देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये समझ में आ रहा है ना, यहाँ पर वॉल्यूम्स आई है। इस चीज़ को अगर हम लोग देखना एक बार स्टार्ट करते हैं, उसके ऊपर हाथ साफ कर ले, अपना प्रैक्टिस कर लेना, तो बहुत मदद कर देंगे हमारी ये। यहाँ देखिए वॉल्यूम्स स्पाइक कर रही हूँ, कॉन्टीन्यूसली ये आती ही जा रही हैं, वॉल्यूम्स बढ़ रही हैं। यहाँ पर प्राइस के मूवमेंट आप छोटे छोटे नहीं देखोगे, बड़े मूवमेंट्स देखोगे। कुछ परसेंटेज होती हैं लाइक 0.20, 0.30, 0.40, 0.45, 0.450% की मूवमेंट आपको एक एक कैंडल में दिखती हैं। जैसे देखिए प्राइस गया ना, बिल्कुल सीधे सीधे गिर गया नीचे। ये देखिए 0.37% का मूवमेंट, फिर से कैंडल में 0.20% का मूवमेंट, ग्रीन कैंडल में 0.41% का मूवमेंट। ये बड़ी मूवमेंट्स होती हैं। और देखिए प्राइस कम कैंडल्स में ही ज़्यादा दूरी तय करता हुआ दिखाई पड़ेगा, वॉल्यूम्स का सपोर्ट मिल गया। और फिर देखिए यहाँ पर स्टैंडर्ड, ये समझ रहे हैं ना, इनका फ़र्क देखिए, स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग बनी, और ये देखिए ये स्टैंडर्ड है, ठीक है। प्राइस में कैंडल्स इतनी बड़ी नहीं बनी है, यहाँ पर छोटी छोटी कैंडल्स बनी, ठीक है, ये इतनी छोटी छोटी कैंडल्स में आपको मूवमेंट दिखाएगा, लेकिन दिखाएगा। बट ये जो साइडवे वॉल्यूम्स होंगी ये आपको साइडवे दिखा देंगे। अभी ड्राइंग्स में इतना खास आपको समझ में नहीं आया होगा ना, लेकिन अभी जितने एग्जाम्पल हमने दिए दोनों चार्ट्स के ऊपर, इसको देख करके कुछ कुछ समझ में आया होगा। अब जब स्टैंडर्ड वॉल्यूम किसी भी स्टॉक के अंदर आ रही हैं तो आप क्या करोगे, ट्रेड्स में कैसे हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं, ट्रेड में बने रहने के लिए कॉन्टिन्यूएशन में इसका यूज़ करते हैं। और एक चीज़ ये मालूम रहती है कि अब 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 हमें मालूम है कि चल क्या रहा है इसके अंदर, क्या हो रहा है, क्या हो सकता है। किसी भी एक पॉइंट पर, एक रेजिस्टेंस एरिया पर पहुंचने से पहले ये सिस्टम्स हैं जैसे इसका यूज़ होता है कि प्राइस यहाँ पर है, वॉल्यूम्स इसकी ड्राई है। अब सेम लेवल पर पहुंचते ही अगर वॉल्यूम्स ब्रेक होने स्टार्ट हो जाए, आप एक किसी रेजिस्टेंस को मार्क करके बैठे हुए हो कि आपका प्री डिफाइंड एरिया है, एंड यहाँ पर वॉल्यूम्स स्लो हो जाए, वीक हो जाए, एंड एग्जैक्ट इसी जगह पर फिर वॉल्यूम्स के आपको ब्रेकआउट देखने को मिले, सेलिंग के कंफर्मेशंस मिल रहे हैं कि मतलब प्राइस आपका गिर सकता है। सेलिंग के कंफर्मेशंस मिलने का मतलब कि प्राइस फिर यहाँ से आपका गिर सकता है। और इसी जगह से अगर प्राइस आपका रेजिस्टेंस ब्रेक किया जब बुलिश स्ट्रक्चर्स को बना करके ब्रेक किया तो कहीं ना कहीं प्राइस फिर आपका अपसाइड की तरफ के मूवमेंट भी दिखा सकता है। इस तरह से हम लोग इन स्ट्रक्चर्स का यूज़ करते हैं और ट्रेडिंग में इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। सिर्फ ये जान लेना भर कि ये स्टैंडर्ड वॉल्यूम्स हैं, ये वीक है, ये स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, पता चल गया, इसका यूज़ कैसे करेंगे, है ना, इस तरह से यूज़ किया जाता है। बाकी काफ़ी ब्रॉड सब्जेक्ट है ये, हम लोग इसको जितना ही पढ़ते जाते हैं उतना ही समझ पाते हैं कि हम तो कम जानते हैं इसके बारे में। तो किसी भी एक सब्जेक्ट को, किसी भी एक सिस्टम को उठा लो, किसी भी एक सिस्टम को, उसको बस मास्टर करो। इधर उधर जंप करते रहने से, लॉस करते रहने से, अपने आप को ये बताते रहने से कि हम तो पढ़ रहे हैं पढ़ रहे हैं, बट एक्चुअली में हम लॉस कर रहे हैं, ऐसा करने से कुछ फ़ायदा नहीं है, कोई मतलब नहीं बनता इससे। कोई भी एक सिस्टम उठाओ और पकड़ो और उसको पढ़ना स्टार्ट करो, ये बहुत हेल्प कर जाती हैं सारी चीज़ें। तीन फॉर्म्स हमने आपको बताए हैं वॉल्यूम्स के, कुछ भी अगर डाउट इसको लेकर के है ना, कमेंट कर देना, उसका रिप्लाई हंड्रेड एंड वन परसेंट मिलेगा। कुछ क्वेश्चन होगा तो उसका रिप्लाई मिलेगा आपको। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड इस चीज़ों को समझो, समझते रहो, समझते रहो। जितने भी हम वीडियोस वगैरह अपलोड करते हैं ना, इस एक एक चीज़ को देखो, ये सब लाइव मार्केट में हम एक्सपीरियंस करते हैं, ये सालों का हमारा एक्सपीरियंस है अपना, जो कि एक एक वीडियो के थ्रू हम आप लोगों को तो कोशिश करते हैं पहुँचाने। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks and we will meet again.